अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे Hindutva Ideology और उसके इम्प्लीकेशंस, ठीक है। ओवरऑल और देखेंगे कंसर्न्स फॉर पाकिस्तान क्या हैं। पिछले वीडियो में हमने शॉर्ट वीडियो थी जिसमें हमने ओवरऑल एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन या ब्रीफ ओवरव्यू किया था Hindutva Ideology और transition of, uh, India from secular state to Hindutva state, ठीक है। तो आज देखते हैं सबसे पहले Hindutva Ideology क्या है। इट इज़ मच, मतलब अब हमें ये पता होना चाहिए, इंट्रोडक्शन वगैरह थोड़ा बहुत एक आपको पता होना चाहिए कि it is a religious ideology, ठीक है, ये बात तो हमें पता है। It is about power politics and domination plus hegemony, जो मैंने ऊपर भी बात की थी आइडियोलॉजी की। Hindutva Ideology क्या फोकस करती है, डोमिनेशन और हेजेमनी और एक्सपेंशन और पावर पॉलिटिक्स के ऊपर फोकस करती है, ठीक है। 1923 के अंदर ये वर्ड कॉइंड हुआ, सावरकर ने कॉइंड किया, जो मैंने पहले भी आपको बताया था, आरएसएस की आइडियोलॉजी। और Hindutva gain momentum at the times of independence के टाइम पे इसको मोमेंटम मिला था। फिर वो इंसिडेंट हो गया था गॉडसे वाला, जिसने, जिसने गांधी को मारा था। फिर एसेंशियल आइडिया इसका क्या है कि Indian people are common nation, ठीक है, Indian people are common nation, nationalism का कॉन्सेप्ट आ जाता है। और इसके अंदर ये है कि कॉमन सिविलाइजेशन के ऊपर फोकस किया गया। जैसे 1920 के अंदर खिलाफत मूवमेंट थी, हिंदू, हिंदू मुस्लिम यूनिटी वाला कॉन्सेप्ट था ना, और 1920 के 22 के अंदर जैसे हमें पता है खिलाफत मूवमेंट फेल हो गई थी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की वजह से, तो वहाँ पर सावरकर के जो व्यूज़ थे ना वो ये थे कि for freedom it is necessary to have a common civilization, common nature, जो कि हिंदूज़ हैं, हिंदूज़ की नेशन है, उसका ये व्यू था। उस टाइम ही बनाया था ना 1923 के अंदर, जैसे ही इस खिलाफत मूवमेंट ख़त्म हुई थी, हिंदूज़ मस्ट यूनाइट, उनको हिंदूज़ को यूनाइट होने की ज़रूरत है। Savarkar has threat from the non Hindus से हमें थ्रेट है Hindutva Ideology को, और हिंदू नेशनलिज्म का कॉन्सेप्ट है। ये एक वर्ड में ये सारी चीज़ें कवर हो जाती है कि हिंदू नेशनलिज्म का, ये Hindutva Ideology हिंदू नेशनलिज्म के ऊपर फोकस करती है। Indian National Congress use this concept in nineteen thirties के अंदर हिंदू इंडियन नेशनल कांग्रेस ने इस चीज़ को यूज़ भी किया था, ठीक है। राम राज का कॉन्सेप्ट जो आपको पता है, आपको 1937 की कांग्रेस मिनिस्ट्रीज़ के अंदर ये वाला पॉइंट आया था, ठीक है। फिर हिंदुत्व क्या है, politics of resistance before partition, जो Hindutva Ideology थी वो पॉलिटिक्स ऑफ रेजिस्टेंस की थी, ठीक है। सेल्फ वर्सेस अदर्स का जो फिनोमिना है, वो प्योरिफिकेशन का जो आइडिया आपको पता है कि भाई प्योरीफाई करना है अपनी रेस को, अपनी सिविलाइजेशन को, अपनी नेशनलिज्म का जो पॉलिसी को, ठीक है। 1947 से 1990s तक जो है ना ये नॉन डोमिनेटेड आइडियोलॉजी रही, क्योंकि इसके ऊपर बैन लग गया था आरएसएस के ऊपर, गॉडसे वाला इंसिडेंट हुआ था, कांग्रेस का रूल रहा ओवरऑल इतने टाइम तक, तो इस वजह से इस वाली टेंडेंसी को इतना बूस्ट नहीं मिला। फिर हमने इसकी फर्स्ट मैनिफेस्टेशन देखी थी बाबरी मस्जिद का जो इंसिडेंट हुआ था 1992 वाला, डिमोलिशन वाला। सेकंड मैनिफेस्टेशन हमने 2002 के अंदर देखी जो कि बॉम्बे नेशनल कन्वेंशन हुई थी, जिसमें फिर हमने गुजरात रॉयट्स देखे थे। गुजरात रॉयट्स के अंदर जो हिंदुत्व और मोदी ने जो मतलब रिलेशन हमने यहाँ पहले वाली वीडियो में भी डेवलप किया कि हिंद-, बहुत सारे मुस्लिम्स को मारा गया था गुजरात के अंदर, ठीक है। पॉलिटिक्स ऑफ डोमिनेशन शुरू हो गई 2014 से, क्योंकि वो, आ, उनकी पार्टी आ गई थी, मोदी की पार्टी जो आपकी बीजेपी है ये पावर में आ गई थी।
2014 के अंदर। फिर मोदी गवर्नमेंट का क्या रिलेशन है इसके साथ, सेल्फ वर्सेस अदर सवार का आइडिया ये होता है। और सबसे पहले कुछ हमने वर्ड्स देखेंगे जो यूज़ करते हैं मोदी साहब हमारे, क्या हो गया, चौकीदार एक वर्ड यूज़ करते हैं, this word was use by Modi. Savarkar, same Savarkar भी यही वाला वर्ड यूज़ करता था, प्रोटेक्शन ऑफ हिंदू जाति की बात करते थे, हिंदू रेस की हिफाजत की बात करते थे ये लोग। दूसरी चीज़ हमें जो मैनिफेस्टेशन नज़र आती है वो आर्टिकल 370 कश्मीर, जो कश्मीर का 370 आर्टिकल है वो रिवोक कर दिया है, ठीक है, 2019 के अंदर हमें पता है टू नेशन को जो अब हमें पता है कि आर्टिकल 370 एक स्पेशल स्टेटस ग्रांट करता था किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन, वो आपकी जो कॉन्फ्लिक्टेड रीजन होता है उसके अंदर यूएन के रेजोल्यूशन के हिसाब से ये चीज़ अमल होती है। लद्दाख एंड जम्मू के अंदर ख़त्म हो गया। अब आपको पता है कि जम्मू की सीट ज़्यादा बढ़ाने की पॉपुलेशन की कोशिश की जा रही है ताकि हिंदू डोमिनेटेड रीजन बना दिया जाए इसको, ठीक है। फिर आ गया सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट नाइन दो हज़ार उन्नीस के अंदर, ये पहले भी हम बात कर चुके हैं कि इससे मुस्लिम्स बहुत ज़्यादा अफेक्ट हुए हैं कि सिटीजनशिप उन्हीं को मिलेगी जो इस रीजन के हैं, हिंदू रीजन के लोग हैं पर्टिकुलरली। और ज़ाहिर है उनको एक रजिस्टर के अंदर अपनी एंट्री दिखानी है जो, जो कि पहले के जो माइग्रेटेड मुस्लिम्स हैं उनके पास तो नहीं है, लेकिन अब दोबारा ग्रांट नहीं की जा रही है चीज़। फिर कोविड नाइन्टीन के अंदर मुस्लिम्स को क्रिटिसाइज़ किया गया। ये सारी चीज़ें हमें ये शो करती हैं कि ओवरऑल मोदी गवर्नमेंट ऑथराइजेशन की पॉलिसी लेके जा रहे हैं, सावरकर का आइडिया को परसू कर रहे हैं। इन सारी चार चीज़ों से हमें ये बात पता चल रही है। अब बात यह है कि manifestation in Indian foreign policy, असल में पॉइंट ये है कि पाकिस्तान के लिए इशू क्यों है Hindutva Ideology. अगर Hindutva Ideology हिंदूज़ के अंदर है, इंडिया के अंदर है, तो पाकिस्तान के लिए इशू क्यों है? पाकिस्तान के लिए इशू ये है कि इंडियन फॉरेन पॉलिसी के अंदर जो इसकी मैनिफेस्टेशंस है ना, वो इशू करती है पाकिस्तान के लिए। और इंडियन फॉरेन पॉलिसी के अंदर क्या कैसे मैनिफेस्टेशन है, इसको हम देखते हैं कि सबसे पहले सेकुलर आइडिया होते थे, secular trends have replaced from Indian foreign policy से सेकुलर ट्रेंड्स ख़त्म हो गए हैं। नेहरू का पर्सपेक्टिव जो नेहरूविज्म था जिसको पंचशील कहते हैं, फाइव प्रिंसिपल्स ऑफ को एग्जिस्टेंस जिसके अंदर म्यूचुअल रिस्पेक्ट आता है, non aggression, non interference, equality and peaceful coexistence का उसको पंचशील कहते हैं। अब ये ट्रांसफ़र हो गया है पंच अमृत के अंदर। ड्राइव फ्रॉम सावरकर स्पीचेस के अंदर से ड्राइव किया गया है इसको समन, संवाद, समृद्धि, सम, सुरास्का और संस्कृति बोलते हैं, ठीक है। Dignity, dialogue, prosperity, security and civilisational linkages, वो जो हमने पूरा Hindutva Ideology पढ़ी है वो इससे ड्राइव होती है। और इंडिया वर्ड को ये भारत यूज़ करते हैं जैसे कि पहले यूज़ होता था। तो इस दोनों टर्म से हमें पता चल रहा है कि इंडिया की फॉरेन पॉलिसी के अंदर मैनिफेस्टेशंस आ रही हैं किसकी, Hindutva Ideology की। अब पाकिस्तान के लिए क्या कंसर्न्स क्या हैं पाकिस्तान के लिए, तो सबसे पहले कंसर्न्स देखते हैं कि पाकिस्तान को कंसर्न्स क्या हैं कि अगर कंट्री दूसरे कंट्री के अंदर Hindutva Ideology प्रमोट होती है तो सबसे पहले कश्मीर एंड स्टेटस, कश्मीरीज का स्टेटस चेंज कर दिया Hindutva Ideology की वजह से, ये हमारे लिए इशू है सबसे बड़ा, ठीक है। ये हमें बात हमने पढ़ ली, आर्टिकल 370 रिवोक हो गया, उसके ऊपर इंडियन डोमिनेशन की बात हो रही है, Hindutva Ideology जो हिंदू हिंदूज़ की मेजॉरिटी को वहाँ पे लाया जा रहा है ताकि वो लैंड ख़रीदें, वहाँ पे सेटलमेंट्स बनाएं, सेटलमेंट्स की पॉलिसी जो कि इसराइली वाली है वो यहाँ पे परसू की जा रही है। तो ये सबसे पहला कंसर्न है हमारे लिए। फिर दूसरा कंसर्न है terrorist violent act in Kashmir.
is linked with Pakistan because of Hindutva. Hindutva ideology या मोदी ये जो जितने Hindutva Ideology के सपोर्टर्स हैं ये कहते हैं कि जो टेररिज्म हो रहा है कश्मीर के अंदर उनके हिसाब से, या वायलेंस हो रही है कश्मीर के अंदर, वो पाकिस्तान करवा रहा है या पाकिस्तान से लिंक कर रही है, जो अपराइजिंग हो रही है पाकिस्तान सपोर्ट कर रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि Hindutva Ideology हिंदूज के मुस्लिम्स के खिलाफ हैं, तो वो बात एलिगेशन लगाते हैं पाकिस्तान के ऊपर। तो ये तो दो कंसर्न्स हो गए। तीसरा कंसर्न ये है कि मिलिट्री एंड नेवल मॉडर्नाइजेशन जो कर रहा है ना आपका इंडिया, उसकी वो बहुत इशू है पाकिस्तान के लिए। सिक्योरिटी डायलामा बनता जा रहा है। एस फोर हंड्रेड खरीदे इन्होंने रशिया से, यूएस के साथ इसकी बहुत ज़्यादा कोलैबोरेशन चल रही है। I S R reconnaissance का जो पूरा मॉडल है, डिफेंस का बजट इसका बहुत ज़्यादा होने लग गया है इंडिया का, ठीक है। 2000 के अंदर ये 8 बिलियन होता था और 2021-22 के अंदर 65 बिलियन डॉलर है, जो कि 130 बिलियन डॉलर अलग से इंटेलिजेंस और सर्वेलेंस और I S R के ऊपर लगाया गया, ठीक है। वही बात बताई मैंने था, और हेजेमनी फोकस करने के लिए पाकिस्तान को वीक करने की स्ट्रेटजी चल रही है। तो ये ओवरऑल कंसर्न्स हैं। और एक लास्ट कंसर्न्स ये हैं कि पाकिस्तान ने इस आइडियोलॉजी को मिसकैलकुलेट कर दिया था और फिर इसकी वजह से वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और वो भी सारी चीज़ें हुई थी, ठीक है। अब आप वे फॉरवर्ड देखते हैं कि वे फॉरवर्ड क्या है, इस Hindutva Ideology के साथ कैसे डील करना चाहिए। Three ways to counter this threat. सबसे पहला यह है कि पाकिस्तान को चाहिए human rights violation must be highlighted, overall human rights violation को हाईलाइट किया जाए इंडिया के अंदर, ठीक है। Telling world that Hindutva ideology is about hegemony create करने की बात हो रही है, दूसरी कंट्रीज़ को सप्रेस करने की बात हो रही है, ठीक है। इस इमेज को प्रमोट करने की ज़रूरत है हमें। रीजनल हेजेमनी इशू हमें इशू हटाना चाहिए वाली बात का। और window international world must be open by Pakistan to create secure position अपनी क्रिएट करनी चाहिए, इस बात को हाईलाइट करके कि पाकिस्तान को एक सिक्योरिटी थ्रेट है इंडिया की इस हेजेमनी की वजह से, इस, इस Hindutva Ideology की वजह से। दूसरा तरीका ये हो सकता है कि स्ट्रेटेजिक पोस्चर रिस्पॉन्स या towards India must be assertive. हमें अपने फॉरेन पॉलिसी के अंदर असर्टिव रिस्पांस देना चाहिए इंडिया को। रिस्पांस not be submissive और सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, हमें अपना लाइट हैंड नहीं रखना चाहिए और बिल्कुल असर्टिव तरीके से आना चाहिए, जैसे अभी रिसेंट, अ, काफ़ी सारे हाइब्रिड वॉर के केसेस उठाए और वो जो पॉलिटिकल मैनूवरिंग और ये सारी चीज़ें की हैं पाकिस्तान ने, उनको हाईलाइट किया इंडिया की, इंडिया के इश्यूज़ को। फिर आगे Pakistan must always be prepared for false flag operation, जो हमने बात की कि पाकिस्तान को प्रिपेयर रहना चाहिए अपने तरफ से एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के लिए, जो कि Hindutva Ideology या Hindutva Ideology के फॉलोअर्स परसू करने का सोच रहे होते हैं। दो तीन टाइम्स इंडिया ने जैसे पाकिस्तान को एक्यूज़ किया है फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के अंदर, ठीक है। तो इस सारी चीज़ों के अंदर पाकिस्तान को रेडी रहना चाहिए, जैसे पुलवामा अटैक, बाल, बालाकोट अटैक, इन सारी चीज़ों के अंदर, अ, पाकिस्तान को एक्यूज़ किया गया। तो ये तीन फॉरवर्ड वे फॉरवर्ड्स हैं कि पाकिस्तान को क्या पर एक्शंस लेने चाहिए Hindutva Ideology के हिसाब से। और कुछ तीन चार कंसर्न्स हमने देखे, मैनिफेस्टेशंस देखे इंडियन फॉरेन पॉलिसी की, इन इशू, अ, जो कि इशू है पाकिस्तान के लिए। और हमने ओवरऑल मोदी गवर्नमेंट कैसे Hindutva Ideology को परसू कर रही है ये देखा था, और कुछ बेसिक्स हमने Hindutva Ideology की देखी और उसके इम्प्लीकेशंस। तो that's all for today, thank you so much.